EPFO personal assistant में अगर यहाँ पे मैं बात करूँ ट्रांसफ़र पॉलिसी की कि यहाँ पर ट्रांसफ़र पॉलिसी आप सभी की किस तरीके से रहती है, होम पोस्टिंग यहाँ पे आप सभी को मिलेगी या नहीं मिलेगी, अगर उसके बारे में हम चर्चा करते हैं तो यहाँ पर मैं आपको एक दो सर्कुलर जो आपके आए हुए थे, ठीक है, उसके बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा। और ये जो सर्कुलर है वो कहीं ना कहीं ईपीएफओ के बारे में है। और एक चीज़ फिर भी मैं आपको क्लियर कर देता हूँ जो लोग कहीं ना कहीं अभी भी डाउट में है, ये जो 4600 ग्रेड पे की जो आपकी पोस्ट है, अब यहाँ पे कई लोग से अगर मैं पूछूँ ये ग्रुप बी की है ग्रुप सी की है, तो ये ग्रुप बी की आपकी जो पोस्ट है वो यहाँ पे आप सभी की है, तो ग्रुप बी के हिसाब से आपकी है। दूसरी चीज़, ये ऑफिसर कार्डर की ग्रुप बी की है, है ऑफिसर कार्डर की, लेकिन ऑफिसर में दो होते हैं, एक मिनिस्ट्रियल होता है, एक डायरेक्ट आपका रहता है। तो ये मिनिस्ट्रियल वाल जो स्टाफ की जो है वो आपकी पोस्ट है, ठीक है। अब यहाँ पे देख लेते हैं, यहाँ पे टेन्योर रोटेशन क्लासिफिकेशन आपको ज्योग्राफी में लिखा गया है, तो इसमें लिखा हुआ है एक टेन्योर, ठीक है, जिसका मतलब है तीन year of continuous continuous posting in a particular post after which group B officer shall be liable for transfer. मतलब तीन साल की जो कॉन्टिन्यूस पोस्टिंग होती है वो आपकी चाहिए होती है आपकी ट्रांसफर्स के लिए, ठीक है। अब ये पीरियड ऑफ टेन्योर जो होता है वो आपका डेट ऑफ ज्वाइनिंग से आपका काउंट होता है, ना कि डेट ऑफ ऑर्डर से। मतलब जैसे ही आपका अपॉइंटमेंट ऑर्डर आता है, ठीक है, तो उससे आपकी काउंट नहीं होगी जब भी आप ज्वाइन करो। कई लोग स्टेशन वगैरह लेते हैं तो ज्वाइनिंग से ही आपकी काउंट होती है। दूसरा, ग्रुप बी ऑफिसर जिन्होंने तीन साल जो है वो कंप्लीट कर लिए हैं, और वो काउंट कैसे किया जाएगा तीन साल, वो एक अप्रैल से आपका जो है वो आपका फाइनेंशियल ईयर से आप सभी का काउंट किया जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है कि जो भी आपका जो टेन्योर जो ट्रांसफर्स और रोटेशन के लिए रखा जाता है वो आप देख लीजिए। ये तो बेसिक आपको बता दिया गया तीन साल का कैसा क्या और क्या क्या क्राइटेरिया। अब यहाँ पे क्या होता है कि किस तरीके से आपका जो टेन्योर है वो आपके कंप्लीट होने चाहिए। एक टेन्योर आपका किसी भी पोस्ट ऑफ पोस्ट पे आपका हो किसी भी ऑफिस में, दो साल का टेन्योर जो होता है वो या तो आ, दो टेन्योर या एक टेन्योर किसी भी पोस्ट पे किसी भी ऑफिस में, दो टेन्योर किसी भी स्टेशन या रीजन में, फिर तीन टेन्योर जो होता है वो किसी जोन या स्टेट में आपका रहना चाहिए, और साथ में ए, ए, एक टेन्योर या तो एक टेन्योर ईओ का हो, एनफोर्समेंट ऑफिसर का, या तो एओ का हो, ठीक है, और वो भी तीन ब्लॉक के टेन्योर में। अब इनमें से कोई भी आपका जो टेन्योर है वो आपका होना चाहिए, ज़रूरी नहीं कि आपको चारों टेन्योर हो, ठीक है, कोई भी टेन्योर होना चाहिए। अब यहाँ पे देखो मिनिस्ट्रियल स्टाफ, वो तो ऑफिसर्स के बारे में आ गया, अब ये मिनिस्ट्रियल स्टाफ के बारे में है। ये जो कैटेगरी था ये आपके लिए नहीं है, ये आपके किसके लिए, इन्फोर्समेंट ऑफिसर आपका है, एपीएफसी अकाउंट ऑफिसर हो गया, प्रोविडेंट फंड कमिश्नर हो गया, ठीक है, एडिशनल कमिश्नर हो गया, उसके लिए ये आपका क्राइटेरिया है। लेकिन अगर मैं बात करूँ मिनिस्ट्रियल स्टाफ के लिए, जो कि पर्सनल असिस्टेंट के लिए जो क्राइटेरिया आपका अप्लीकेबल होगा वो क्राइटेरिया ये है कि यहाँ पर एक टेन्योर ऑफिस में कंप्लीट होना चाहिए, साथ ही दो टेन्योर आपका जो है किसी रीजन या स्टेशन में होना चाहिए, तीन कंटिन्यूस टेन्योर जो होना चाहिए वो आपका स्टेट में किसी भी होना चाहिए, साथ ही एक ब्लॉक होना चाहिए चार टेन्योर का, जो कि एच क्यू या ट्रेनिंग लेवल पे आप सभी ने बिताया हुआ है, ठीक है। तो ये सारे ये अलग से क्राइटेरिया दिए हुए हैं, ठीक है, जिसके बेस पे आप ट्रांसफ़र्स के लिए एलिजिबल होते हो। और ट्रांसफ़र्स आपको पता है दो तरीके से होते हैं, एक एजीटी तरीके से होता है, एक नॉन एजीटी होता है, ठीक है। एजीटी मतलब एनुअल जनरल ट्रांसफ़र्स आपका हो गया जो आपके जनरली विद इन स्टेट आपके होते हैं, और नॉन एजीटी होता है जो आपके बाहर के जो ट्रांसफ़र्स होते हैं वो नॉन एजीटी कैटेगरी के अंडर में आप सभी के आते हैं। तो बेसिकली ये आपका पूरा ट्रांसफ़र पॉलिसी आपका पीए का रहा है। तो जितने भी कैंडिडेट जो कभी जो नए हैं फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको सारी अपडेट्स मिलेंगी। Telegram ग्रुप को ज्वाइन कर लो, वहाँ पर आपका एडमिट कार्ड रिजल्ट वगैरह के लिंक मिलेंगे। साथ ही इंस्टाग्राम पर आप अपनी क्वेरी पूछ सकते।